हेलो एवरीवन, सो स्वागत है आपका अपने YouTube channel vinod learning hub पर। दोस्तों आज सेवन्थ अप्रैल को हिंदी पीजीटी का एग्जाम हुआ है और मैं आपको यहाँ पे हिंदी पीजीटी पेपर वन का सॉल्यूशन लाया हूँ और आपको पता है कि पेपर वन जो सभी स्ट्रीम के लिए कॉमन है। सो, हमारा जो पहला पोर्शन रहने वाला है वो यहाँ पे इंग्लिश का पोर्शन रहेगा और उसमें मैं आपको बता दूं यहाँ पे कि यहाँ जो मेरे आंसर्स रहेंगे वो 99% आंसर जो है सही रहने वाले हैं, क्योंकि डिफरेंट एक्सपर्टी ने ये क्वेश्चन जो है आंसर की जो तैयार की है। ठीक है दोस्तों, तो हमारा पहला क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे इंग्लिश का फिल इन द ब्लैंक्स का। फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे Jaiveer fell dash dash on the chair, इसका जो करेक्ट आंसर है आपका ओ एस सी ऑफ, इसका जो आंसर रहने वाला है वो रहेगा आपका ऑफ। नेक्स्ट है आपका one should do dash dash duty, इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो रहेगा option A one's duty. And next direction है आपका कि select the appropriate word that is opposite in the meaning, यहाँ पे अपोजिट वर्ड हमने सिलेक्ट करना है। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड है आपका Ajay first lecture in the class was a fiasco, इसका जो अपोजिट वर्ड रहने वाला है क्वेश्चन थ्री का वो रहेगा आपका सक्सेस। वहीं आपका क्वेश्चन नंबर फोर है कि what people lack in the current times as compassion, तो इसका जो अपोजिट वर्ड रहने वाला है ऑप्शन क्वेश्चन फोर का वो है आपका option D, that is the indifference. And next है आपका यहाँ पे फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस, इसमें पूछा गया है कि भाई read the following sentence and choose the part which has error. यहाँ पे हमने जो है एरर को सिलेक्ट करना है, तो ऑप्शन जो फाइव है आपका वो हमने देखना है। यहाँ पे जो ऑप्शन फाइव का जो एरर है यहाँ पे वो कहाँ है आपका, वो क्वेश्चन फाइव के ऑप्शन सी पे एरर है यहाँ पे, that is the fraud cases have been, यहाँ पे जो है वो एरर दिख रहा है। एंड उसके बाद आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें जो एरर दिख रहा है आपको वो भी ऑप्शन सी में है, फाइनेंस मिनिस्ट्री वाज नॉट, यहाँ पे जो है एरर दिख रहा है। ठीक है दोस्तों, सो आपका जो सा, सात से आठ क्वेश्चन है ये फिल इन द ब्लैंक्स है with the correct one word substitute, यहाँ पे मैंने देखना है। ठीक है, सो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो यहाँ पे बताया गया है, क्या बताया गया है, the medicine prescribed by the doctor is considered to be the dash dash which cures all disease. जो आपका क्वेश्चन सेवन्थ है इसका आंसर रहने वाला है वो है आपका मार्वेल। एंड एट्थ है आपका one who is great lover of books is called, eight का जो आंसर है आपका वो है आपका आठवें क्वेश्चन का जो आंसर है आपका ऑप्शन है डी आपका, दैट इज बिब्लियोफाइल। एंड उसके बाद आपका नाइन और दसवां क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा गया है, क्या पूछा गया है कि alternative meaning to each other. तो आपका जो नाइन्थ क्वेश्चन है आपका वो है हेरक्यूलियन टास्क, इसका जो अल्टरनेटिव मीनिंग क्या है आपका नाइन्थ का वो रहेगा आपका very difficult task. And ten है आपका फेयर एंड स्क्वायर, इसका जो अल्टरनेटिव मीनिंग रहने वाला है वो है आपका अटर फेलियर। ये हल्का सा डाउट है यहाँ पे, बाकी यहाँ पे आप क्लियर कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में क्लियर बता सकते हैं। अभी देखा जाए यहाँ पे जो ऑप्शन सी ही हमें सही लग रहा है। ठीक है दोस्तों, सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब देखते हैं।
सो नेक्स्ट हमारा यहाँ पे जीके का पोर्शन रहने वाला है। मैं हिंदी का आपको थोड़ी देर में सॉल्व कराऊंगा, जो हिंदी के एक्सपर्ट है वो अभी तैयार कर रहे हैं इसके आंसर की, ठीक है दोस्तों। तो हमारा जो क्वेश्चन नंबर 21 है, which of the following organisation estimate national income in India. इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो है आपका D, that is the Central Statistical Organisation. मैं आपको इंग्लिश में क्वेश्चन रीड आउट कर रहा हूँ, हिंदी में आप जो है खुद देख लेना, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर 22 जो आपका मैच मैचिंग करने का है, इसमें आप जो मैच करना है आपने, आ, जैसे आपका ऑप्शन ए है तो ये कहाँ मैच होगा आपका, 22 का जो आंसर है एक्चुअल में आंसर है वो आपका सी, ये है आपका, ठीक है। तो जो आपका नाइन्थ नाइन्थ प्लान है ये आपका मैच हो रहा है थ्री के साथ, इसके अकॉर्डिंग आप जो यहाँ पे इनको जो मैच कर लेना, 22 के क्वेश्चन का ये आंसर रहने वाला है। फिर आपका ट्वेंटी थर्ड है, the permanent secretariat of SAARC is located in. 23 का जो आंसर है आपका दोस्तों वो है आपका क्या है यहाँ पे, वो रहने वाला सी, काठमांडू। वैसे आपका 24 है, which one of the following country is not the member of B I B I M S T E C. और आपने कमेंट बॉक्स में इसकी फुल फॉर्म भी पढ़ लेनी है, जो जिनके एग्जाम अब होने वाले हैं आपने क्या करना है, इनके फुल फॉर्म भी रट लेने हैं, अच्छे से पढ़ लेने हैं, उनके बारे में और डिटेल में पढ़ना है जिनके एग्जाम अब होने वाले हैं, ठीक है। तो इसका जो आंसर है आपका ट्वेंटी फोर का, ट्वेंटी फोर का सही आंसर रहने वाला है वो आपका Indonesia. And then twenty five, twenty five आपका स्टेटमेंट दिया है, स्टेटमेंट वन एंड टू, ये काइंड ऑफ एसेशन ओरिजिन वाला क्वेश्चन है। तो आपका जो इसका ट्वेंटी फाइव का जो आंसर रहने वाला है वो है आपका A, statement A and statement two दोनों कैसी है, ये करेक्ट है। दोस्तों मैं बता रहा हूँ ये official answer key नहीं है, एक्सपर्टी द्वारा तैयार की गई है, ह्यूमन बीइंग द्वारा ही तैयार की गई है। तो अगर कहीं एरर होगा तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप भी सही हो सकते हैं, हम भी अपने जगह में सही हो सकते हैं। ट्वेंटी सिक्स का क्वेश्चन मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा, थोड़ा ये अभी टफ लग रहा है सॉल्व करने के लिए, मैं आपको लास्ट में बता दूंगा। ट्वेंटी सेवन का जो आंसर है आपका, which one of the following statement is not true about India's federal polity. So आपका ट्वेंटी सेवन का जो ए है, there is a existence of two level of government, ये जो आपका आ, इसके अकॉर्डिंग ट्रू नहीं है, फॉल्स है, फॉल्स स्टेटमेंट है आपका। ट्वेंटी एट का जो आंसर है आपका वो है बी, बी बोले तो स्टेटमेंट एक और दो दोनों कैसी है, इनकरेक्ट है, ये इसका जो सही आंसर रहने वाला है। आगे आपका ट्वेंटी नाइन है, the permanent settlement was introduced by, twenty nine का जो आंसर है दोस्तों वो है आपका इधर ए, दैट इज आपका, आपने देख लिया यहाँ पे ट्वेंटी नाइन का जो आंसर है आपका वो ए है आपका, ठीक है। उन्नीस सौ सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा बंगाल और बिहार में। थर्टी क्या है आपका, थर्टी आपका कि अगर देखा जाए यहाँ पे Claudia Goldin receive Nobel Memorial Prize in economic science to work on, किस पे वर्क किया था, वो आपका जो आंसर आपका वो बी है, women historical and contemporary role in labour market, इसका जो आंसर आपका वो बी रहने वाला है थर्टी का। थर्टी वन का आंसर मैं होल्ड कर रहा हूँ, सिर्फ दो क्वेश्चन के आंसर मैंने होल्ड किए जो मैं आपको इस वीडियो के अंत में बता दूंगा। थर्टी टू आपका, which one of the policies has not been initiated by the NDA government headed by Prime Minister Narendra Modi.
32 का जो आंसर है आपका वो क्या है आपका, वो है D, R K V I R F T A R. फिर 33 आपका, in which country B A P S Swaminarayan Mandir was inaugurated by prime minister Narendra Modi in Feb 2024। 33 का जो आंसर है दोस्तों आपका वो रहने वाला है आपका, अ, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। 33 का जो है वो बी आंसर रहने वाला है। 34, among the, uh, emerging generative artificial intelligence technologies which one of the following tool produce realistic photos based on text input. 34 का जो आंसर रहने वाला है आपका वो है बी, आपका जो है डेल ई। देन 35, 35 का जो आपका आंसर है दोस्तों वो रहने वाला है आपका इधर बी, फेब 5 2024 9 एक्शन। आपने क्वेश्चन रीड आउट कर लेना है। इसका जो आंसर है आपका वो क्या है, वो बी है। मैं आपको जूम आउट करता हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। पीडीएफ चाहिए होगा तो मेरा नंबर जो है कमेंट बॉक्स में दिया होगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा, मैं आपको पीडीएफ भी व्हाट्सएप कर दूंगा। 36, which of the following rivers does not pass through Himachal Pradesh. 36 का जो आपका आंसर है आपका वो है ए, झेलम, है ना। रावी, सतलुज, ब्यास हिमाचल प्रदेश के जो पास होती है, 5 रिवर है। आपने इस बारे में डिटेल में पढ़ लिया होगा ऑलरेडी। 37 का जो आंसर है आपका दोस्तों वो है ए। दोनों स्टेटमेंट कैसी है, ये दोनों स्टेटमेंट कैसी है, करेक्ट है। फिर आपका यहाँ पे, अ, 38, 38 क्या क्वेश्चन है आपका, India's first general election 1951 to 1952 began with the casting of votes by the people of. 38 का जो आंसर है दोस्तों वो है आपका ए, ठीक है, ए आपका जो है वो आंसर इसका रहने वाला है, हिमाचल प्रदेश की चीनी और पांगी तहसीलें। And then the 39, in which year and data Himachal Pradesh was organised as chief commissionery, how many hill, uh, princely states was merged. 39 का जो आंसर है आपका वो है ए, 15 अप्रैल 1948, 30 प्रिंसली, uh, आपकी जो है स्टेट्स है, ठीक है। एंड द फोर्टी, 40 का जो आंसर रहने वाला दोस्तों आपका वो रहने वाला है यहाँ पे A, statement 1 and statement 2 दोनों इसकी करेक्ट है। 41, which statement is wrong. 41 का जो आंसर है दोस्तों वो है आपका यहाँ पे डी, डी इसका जो सही आंसर रहने वाला है। फिर आपका यहाँ पे, अ, 41 का क्या है, डी रहने वाला है। यहाँ पे दोस्तों 42 का जो आंसर रहने वाला है आपका क्वेश्चन, यहाँ पे अच्छे से आप पढ़ लेना, ये क्वेश्चन थोड़ा, अ, अच्छा क्वेश्चन पूछा है इन्होंने। अ, जस्टिस वी के मल्होत्रा और इनका ड्यूरेशन पूछा, काफी, अ, टफ क्वेश्चन है ये अगर देखा जाए। 42 का जो आंसर दोस्तों यहाँ पे वो है, अ, बेटा मिनट, ए, ए ए को ए यहाँ जो आंसर है 42 का यहाँ पे, यानी आपका जो जस्टिस वी के मल्होत्रा का ड्यूरेशन है आपका वो यहाँ पे ए रहेगा। इस तरह से आप इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे मैच कर लेना, ठीक है। 42 का यहाँ पे ए रहने वाला है। और 43, 43 क्या है आपका, what is the percentage of flora species which are endemic to Himachal and characteristics of the western Himalayas flora. तो 43 का जो आंसर है दोस्तों वो है आपका 95% डी, ठीक है। हाँ दोस्तों, जो मैंने आपको दो क्वेश्चन छोड़े थे ना, उनके आंसर मुझे मिल गए। पहले मैं वही डिस्कस करता हूँ आपको, आपके सामने यहाँ पे मैंने स्किप किए थे यहाँ पे दो क्वेश्चन। एक क्वेश्चन था यहाँ पे 26, 26 का जो यहाँ पे आंसर बताया जा रहा है दोस्तों वो है ए, यानी स्टेटमेंट 1 और 2 दोनों कैसी है, करेक्ट यहाँ पे बताई जा रही है। 26 का आंसर आपको आई थिंक अब मिल गया होगा। उसके बाद मैंने स्किप किया था यहाँ पे आई थिंक 31, 31 क्वेश्चन, ये भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन था और 31 का आंसर भी यहाँ पे ए है, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट रहने वाली, ठीक है। अब हम देखते हैं 43 के बाद, वेट अ मिनट। तो दोस्तों 43 का क्या है यहाँ पे डी है, मैंने आई थिंक आपको बता दिया होगा। अब आपका यहाँ पे 44, अ, 44 का जो यहाँ पे आंसर रहने वाला आपका वो है A, falls in zone V and, uh, fifth and fourth, ठीक है, इसका रहने वाला आपका ए। उसके बाद आपका 45, 45 और 46 का मैं आपको, अ, थोड़ी देर में बताता हूँ, इसको होल्ड रखिएगा आप। उससे पहले आप 47 को मार्क कर लो। During which, uh, Mughal, uh, rulers reigns in Kangra, we notice for the first time an evolution of a new cultural phenomena in which traditional Indian culture, uh, mind with the, uh, finery of the Persian court life. Court life. 47 का जो आंसर है आपका वो है आपका शाहजहां। 47 का क्या है, सी रहने वाला है। उसके बाद है इधर 48, choose the correct statement. 48 का जो करेक्ट स्टेटमेंट रहने वाला दोस्तों वो रहेगा यहाँ पे बी, यानी दोनों स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है। In Himachal Pradesh about 60% of total cultivated area is, uh, rainfed. ये दोनों कैसे आपके स्टेटमेंट यहाँ पे गलत बताए जा रहे हैं। उसके बाद है 49, अ, 49 को भी आप एक मिनट के लिए होल्ड में रखिएगा। उससे पहले आप 50 सॉल्व कर लो यहाँ पे। According to, uh, periodic labour force survey यानी PLFS 2021-22, the unemployment rate in Himachal Pradesh stood at what percent, that is the 4%, ठीक है दोस्तों। तो ये बाकी यहाँ पे क्वेश्चन आप जो है होल्ड रखिएगा, मैं आपको बताता हूँ।
वेट अ मिनट दोस्त, दोस्तों ये दो तीन क्वेश्चन यहाँ पे होल्ड रखिएगा, मैं आपको उससे पहले यहाँ पे हमारा हिंदी का पोर्शन बचा है वो सॉल्व करवाता हूँ। हिंदी का पोर्शन की अगर बात करें हम यहाँ पे, जो आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, वाक्यों के रेखांकित पदों और कारकों के निम्नलिखित युग्मों में से उपयुक्त है। इसका जो आंसर रहने वाला है आपका, यह गाड़ी बनारस से आ रही है, बनारस से आ रही है करण कारक। ये यहाँ पे जो सही हो सकता है, थोड़ा सा यहाँ पे स्टार मार्क कर लो, हल्का सा डाउट यहाँ पे, अगर ये गलत होगा तो आप कमेंट बॉक्स में इसको जो है वो क्लेम कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका यहाँ पे सचिन आता होगा वाक्य का काल है आपका, थर्टी थ्री का जो आंसर है वो क्या है आपका बी है यहाँ पे, संदिग्ध वर्तमान। एंड देन द फोर्टीन, निम्नलिखित में से निश्चित संख्यावाचक विशेषण का भेद नहीं है। फोर्टीन का आंसर यहाँ पे जाने वाला है वो है आ, परिमाण बोधक। फोर्टीन का क्या है यहाँ पे ऑप्शन डी। माँ आ जाती तो मैं चलता, यह वाक्य है। फिफ्टीन का आंसर रहने वाला है आपका वो है सी मिश्र। एंड then द सिक्सटीन समालोचन में है, समालोचन सोलह का जो आंसर है आपका वो है एक उपसर्ग और एक प्रत्यय, उपसर्ग और प्रत्यय यहाँ पे समालोचन में है। उसके बाद यहाँ पे सेवनटीन एटीन को होल्ड रखिएगा एंड द नाइनटीन, नाइनटीन का आंसर है यहाँ पे आपका। नाइनटीन क्वेश्चन क्या है, गांधी जी हमारे राष्ट्रपिता है, आपका जन्म पोरबंदर में हुआ था, उपयुक्त उदाहरण में आया सर्वनाम आप है। उन्नीस का जो आंसर है आपका वो क्या है, वो है निजवाचक। ठीक है, आप बाकी क्वेश्चन के लिए एक मिनट के लिए होल्ड रखिएगा, मैं आपको सारे आंसर बताता हूँ।
दोस्तों यहाँ पे ग्यारह क्वेश्चन स्किप हुआ था, जो ग्यारहवा का यहाँ पे आंसर है, पहला क्वेश्चन देखो, किस विकल्प के सभी शब्द प्राय के रूप में उपयोग में लाए जा सकते हैं। तो ग्यारहवा का जो आंसर यहाँ पे वो है ए, आ, समीर, वात, मरुत, पुरुदंड और अनिल। तो ग्यारहवा का आंसर आपका ए है। उसके बाद आपका स्किप हुआ क्वेश्चन आपका यहाँ पे, उसके बाद जीके क्वेश्चन स्किप हुआ था एक, आ, वो था आपका forty ninth. Arrange the following district of Himachal Pradesh in ascending order in terms of their contribution in fruit production 2020-21। तो हायर टू लोअर यहाँ पे आने वाला है आपका आ, शिमला, मंडी, कुल्लू, किन्नौर। शिमला, मंडी, कुल्लू, किन्नौर, ये कैसा आपका, ये हायर टू लोअर है। उसके बाद आपका दोस्तों यहाँ पे रहने वाले क्वेश्चंस, यहाँ पे दो से तीन क्वेश्चन स्किप हुए हैं आई थिंक, उनको मैं एक बार चेकआउट करता हूँ। बाकी वेट, हाँ यस, हिंदी का एक क्वेश्चन यहाँ पे स्किप हुआ है ट्वेंटी, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी किस वाक्य में आ, सात शब्द का संख्या के रूप में उपयोग हुआ है? तो जो ट्वेंटी का आंसर है दोस्तों वो है आपका यहाँ पे ए, मेरे और पड़ोसी के बच्चे साथ पढ़ते हैं। तो इसका आंसर ट्वेंटी का क्या है यहाँ पे ए है। इसके बाद है आपका एटीन, कर रहा हूँ नौ, इस वाक्य में नौ अव्यय है। अठारह का जो यहाँ पे आंसर रहेगा दोस्तों वो रहेगा यहाँ पे बी, निश्चय के अर्थ में, निश्चय के अर्थ में। उसके बाद यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन सेवनटीन, व्याकरण की दृष्टि से उपयुक्त वाक्य है। सेवनटीन का यहाँ पे आंसर रहने वाला है सी, मैं गुरुजन को नित्य प्रमाण करता हूँ। और मैंने आपको यहाँ पे कंप्लीट क्वेश्चन सॉल्व करा दिए चारों पोर्शंस के। आई थिंक जीके का यहाँ पे एक या दो क्वेश्चन स्किप हुआ ना, बाकी 48 क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करवा लिए है, ठीक है दोस्तों। बाकी जो क्वेश्चन स्किप हुए मैं इनके आंसर जो है वो दस से पंद्रह मिनट में कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, तो वहां पे आप चेक कर लेना। और जो भी पीजीटी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, फर्दर जितने भी एग्जाम है मैं इनको यहाँ पे अपडेट करूंगा, तो आपने चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना है। और जो हिंदी पीजीटी वाले जब भी official answer key आएगी वो भी मैं इस चैनल के माध्यम से अपडेट करूंगा, सो आपने भी चैनल के साथ जुड़े रहना है, ठीक है दोस्तों। So this is all about today, thanks for.